बहुत से लोगों को अक्सर ये शिकायत रहती है कि उन्हें ध्यान करते समय नींद की झपकी आती है। सद्गुरु समझा रहे हैं इसके कारण और उपाय। प्रश्न, सद्गुरु, मैं जब साधना करता हूं तो मुझे नींद के झोंके आते हैं। मैं सोचता था कि थकान के कारण ऐसा हो रहा है, लेकिन जब भी मैं अपनी आंखें बंद करके ध्यान करता हूं मुझे नींद आ जाती है। मैं क्या करूं कि जगा रह सकूं? सद्गुरु कहते हैं, सबसे पहले हमें समझना होगा कि यह नींद क्या है। अगर दिन में किसी भी समय नींद आप पर हावी हो रही है तो आपको सबसे पहले अपने बुनियादी सेहत की जांच करनी होगी और देखना होगा कि कहीं आपके सिस्टम में कोई खराबी तो नहीं है। जब आप शारीरिक रूप से बीमार होते हैं, आप ज़रूरत से कहीं अधिक सोना चाहते हैं, शरीर आराम करना चाहता है। दूसरी चीज़ है वह भोजन जो आप खाते हैं। आपकी सेहत की बेहतरी के लिए आपके भोजन में कच्चे फल सब्जियों का कुछ मात्रा में होना बहुत ज़रूरी है। जब आप भोजन को पकाते हैं तो उसमें से प्राण की एक बड़ी मात्रा नष्ट हो जाती है। शरीर में आलस के बने रहने का यह भी एक कारण है। अगर आप अपने भोजन में एक निश्चित मात्रा में कच्चा आहार लेते हैं तो अन्य कई लाभों के अलावा एक बात जो तुरंत होगी वह है आपकी नींद की मात्रा में नाटकीय रूप से कमी आएगी। आपकी सजगता पूरी तरह इस बात पर निर्भर करती है कि आप अपनी ऊर्जा की देखभाल कितनी अच्छी तरह से करते हैं। अगर आप ध्यान करना चाहते हैं तो इसके लिए केवल मन की सजगता काफी नहीं है, बल्कि ऊर्जा के स्तर पर भी सजगता होनी चाहिए। इसमें मदद करने के लिए योग के मार्ग पर चलने वालों के लिए कहा जाता है कि उन्हें केवल चौबीस कौर भोजन करना चाहिए और हर कौर को चौबीस बार चबाना चाहिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका भोजन पेट में जाने से पहले आपके मुंह में ही पच जाएगा और ये सुस्ती भी पैदा नहीं करेगा। अगर आप शाम के खाने में ऐसा करते हैं और उसके बाद सो जाते हैं तो आप आसानी से सुबह साढ़े तीन बजे जाग जाएंगे और फिर आप ध्यान कर सकते हैं। योग सिस्टम में इस समय को ब्रह्म मुहूर्त कहा जाता है। सुबह जागने के लिए ये एक आदर्श समय होता है, क्योंकि उस समय आपकी साधना के लिए प्रकृति खुद भी अपनी सहायता देती है।
यदि आप नहाकर अपने बाल गीले रखते हैं तो आप आठ बजे तक अपनी साधना के दौरान आसानी से जागे हुए और सजग रहेंगे। अगर आप अपने सुबह के भोजन में केवल चौबीस कौर खाते हैं तो आपको निश्चित रूप से शाम के खाने तक नींद नहीं आएगी। डेढ़ से दो घंटे बाद आपको भूख लगेगी और ऐसा होना सबसे अच्छी बात है, सिर्फ इसलिए कि पेट खाली है, उसमें खाना नहीं डालना है। केवल पानी पिए और आप पूरे दिन सचेत और ऊर्जावान बने रहेंगे। आपका सिस्टम आपके द्वारा अच्छी तरह से खाए गए भोजन को बर्बाद करने के बजाय इसका इस्तेमाल करना सीख लेगा। ये न केवल आर्थिक रूप से बल्कि वातावरण के नजरिए से भी ये दुनिया के लिए अच्छा है, आपकी सेहत के लिए भी अच्छा है। आप अगर इसी तरह से खाएंगे तो कभी भी बीमार नहीं होंगे। धन्यवाद।